दोपहर का भोजन। दोपहर का भोजन सबसे पहले हम इसके पाठ के परिचय को देखते हैं। दोपहर के भोजन में क्या होता है? दोपहर का भोजन गरीबी से जूझते हुए एक निम्न मध्यवर्गीय शहरी परिवार की कहानी है। यह एक शहरी परिवार है जो गरीब है और मध्यवर्गीय है, जो गांव से आकर के शहर में रहता है, जिसके मुखिया के अचानक नौकरी छूट जाने के कारण परिवार के सामने आर्थिक संकट खड़ा हो जाता है। इसका जो परिवार का मुखिया है उसकी नौकरी छूट जाती है और फिर परिवार पे क्या के साथ क्या गुजरती है उसकी एक कहानी है। परिवार के सदस्यों को भरपेट भोजन तक नसीब नहीं हो रहा है। पूरे परिवार का संघर्ष भावी उम्मीदों पर टिका है। इसका जो दूसरा पात्र है सिद्धेश्वरी, संकट की इस घड़ी में परिवार के सभी सदस्यों को एकजुट एवं चिंता मुक्त रखने का अथक प्रयास करती है। वह अपने परिवार को टूटने से बचाने का हर संभव प्रयत्न करती है। सिद्धेश्वरी इस परिवार में सबसे मुख्य पात्र है। अब इसके अंदर क्या चीज़ याद रखनी है आपको? सिद्धेश्वरी तथा मुंशी जी परिवार के परिवार में उनके अतिरिक्त मुंशी जी और सिद्धेश्वरी ये माता पिता हैं और इनके अतिरिक्त इनके तीन पुत्र हैं। 21 वर्षीय बड़ा बेटा रामचंद्र, 18 वर्षीय मंझला बेटा मोहन और 6 वर्षीय छोटा बेटा प्रमोद। ये इसमें छह पात्र दिखाए गए। रामचंद्र जो बड़ा बेटा है उसमें एक स्थानीय दैनिक समाचार पत्र में प्रूफ रीडिंग का काम कर सीखता है और तथा नौकरी की तलाश में। मोहन हाई स्कूल के इम्तिहान की तैयारी कर रहा है, अर्थात वो अभी तक पढ़ रहा है मोहन। तो इसमें इसमें जो आगे आगे चलेगी, अब इनसे आपको इसके प्रश्नों को समझने में आसानी होगी। अब इसके पहले प्रश्न पे हम चलते हैं कि दोपहर का भोजन में है क्या। सिद्धेश्वरी ने अपने बड़े बेटे रामचंद्र से मंझेले बेटे मोहन के बारे में क्या झूठ बोला, झूठ क्यों बोला? अब देखिए, घर की स्थिति सही नहीं चल रही थी, रामचंद्र की नौकरी छूट गई थी, उसी के पैसों से घर चल रहा था। ऐसे में जब थका हारा रामचंद्र बाहर से आकर मोहन के बारे में पूछने लगा तो सिद्धेश्वरी को झूठ बोलना पड़ा। पर रामचंद्र को यह नहीं बता सकती थी कि मोहन पढ़ने के स्थान पर आवारागर्दी कर रहा है। मोहन पढ़ने के स्थान पर समय नष्ट कर रहा था। अतः यह झूठ बोलकर वह घर में शांति रख बनाए रखना चाहती थी कि मोहन पढ़ रहा है।
प्रश्न दो में देखिए, कहानी के सबसे जीवंत पात्र के चरित्र की दृढ़ता का इसमें कीजिए। इसमें सबसे जीवंत पात्र जो है वो सिद्धेश्वरी है, तो उसके बारे में क्या है? कहानी का सबसे जीवंत पात्र सिद्धेश्वरी है, अर्थात बच्चों की माँ और मुंशी जी की पत्नी। वह जानती है कि घर की स्थिति सही नहीं है, खाने के लिए पर्याप्त भोजन नहीं है, फिर भी वह स्थिति को संभाले रखती है। घर में किसी को नहीं पता चलने देती कि घर में खाने का भोजन नहीं है। वह जानती है कि परिवारजन सच्चाई से वाकिफ हैं, इसलिए अपने झूठ से वह उनके अंदर विश्वास कायम रखती है। वह परिवारजनों के मध्य भी प्रेम भाव को बनाए रखने के लिए निरंतर प्रयास कर रही है। सबके मन हालातों से टूटे हुए हैं, लेकिन वह इन टूटे हुए सभी मन को अपने झूठ से संभालने हुए रखती है। प्रश्न तीन में देखिए, कहानी के उन प्रसंगों का उल्लेख करना है जहां पर गरीबी की व्यवस्था, इसमें इस पूरे चैप्टर में गरीबी की व्यवस्था को दर्शाया गया है, लेकिन आपको उन प्रसंगों का उल्लेख करना है। तो हम कुछ प्रसंगों का उल्लेख कर रहे हैं। लड़का नंग धड़क पड़ा था, उसके गले तथा छाती की हड्डियां साफ दिखाई दे रही थी। उसके हाथ पैर बासी ककड़ियों की तरह सूखे बेजान पड़े थे और उसका पेट हड्डियों की तरह फूला हुआ था। अर्थात उनके पास कपड़े पहनने के लिए नहीं थे, उसके खाने पीने से पता चल रहा था कि कुछ नहीं मिल रहा था, इसलिए हाथ हड्डियां अलग दिखाई दे रही थी और पैर इतने कमजोर हो गई थी, ककड़ियों की तरह लगते थे। बच्चे के मुंह पर अपना फटा गंदा ब्लाउज डाल दिया, अर्थात कपड़े भी उसके बच्चे के मन पर ऊपर जब मक्खियां बैठती हैं तो वो उसके ऊपर अपना गंदा और फटा हुआ ब्लाउज डाल देती है। बटलोई की दाल को कटोरे में उड़ेल दिया, वह पर वह पूरा भरा नहीं। छिपुले में थोड़ी सी चने की तरकारी बची थी, उसे पास खींच लिया। रोटियों की थाली को उसने पास खींच लिया, उसमें केवल एक रोटी बची थी, मोटी भद्दी और जली। उस रोटी को वह झूठी थाली में रखने ही जा रही थी कि अचानक कुछ देर तक एकटक देखा, फिर रोटी को दो बराबर टुकड़ों में विभाजित कर दिया। एक टुकड़े को तो अलग कर रख दिया, दूसरे टुकड़े को अपनी जूठी थाली में रख लिया। तदुपरांत एक लोटा पानी लेकर खाने बैठ गई। उसने पहला ग्रास मुंह में रखा और तब न मालूम कहाँ से उसकी आंखों में पानी आंसू आने लगे, आंसू चुनने लगे। घारा सारा घर मक्खियों से भिन भिना रहा था। आंगन में अलगनी पर एक गंदी साड़ी टंगी थी जिसमें कई पैबंद लगे हुए थे। अर्थात इतनी ज़्यादा गरीबी थी कि लास्ट में आकर के सिद्धेश्वरी के लिए एक रोटी बचती है। वो एक रोटी में भी उसको पता चलता है, देखती है कि उसका छोटा बेटा रह गया है तो वो भी आधी उसके लिए रख देती है और एक लोटे पानी से अपना पेट भरती है और फिर इसके बाद उसकी आँखों के सामने किसी को न कहते हुए उसकी आँखों में पानी आ गया। अब प्रश्न देखिए, चौथा प्रश्न, सिद्धेश्वरी का एक दूसरे सदस्य के विषय में झूठ बोलना परिवार जोड़ने का अंथक प्रयास था। सिद्धेश्वरी एक दूसरे से झूठ बोलती है ताकि परिवार एक उसमें बंधा रहे और खाने के प्रति झूठ बोलती है, पढ़ाई के प्रति वो झूठ बोलती है। सिद्धेश्वरी जानती थी कि घर की स्थिति को लेकर घर का प्रत्येक सदस्य एक दूसरे से खिंचा हुआ था। वह झूठ बोलकर उसे सामान्य करने का प्रयास करती है। हम यह नहीं कह सकते कि यह प्रयास अंथक था या अथक, वह प्रयास अवश्य कर रही थी। पिता उसके मुँह से तारीफ़ को सुनकर प्रसन्न हो गए थे, लेकिन कठिन समय में यही तारीफ़ घर वालों को आपस में बांधे हुई थी। मोहन और रामचंद्र के मध्य अवश्य खींचतान दिखाई देती थी, लेकिन सिद्धेश्वरी अपने झूठ से उसे भी कम करने का प्रयास करती। यदि वह ऐसा ना करे तो घर में सब बिखर कर रह जाएँ। वह जहाँ तहां यह प्रयास करते हुए दिखाई देती है, इस तरह अपने घर को एक किले की तरह बांधे रखती है, अतः वह अंथक प्रयास ही कहा जाता है। इसमें अमरकांत की पाँचवें प्रश्न में बोलचाल की ऐसा भाषा का प्रयोग कर रहे हैं कि कहानी के आधार पर स्पष्ट करना है। कहानी की संवेदना पूरी तरह उभर कर आती है। आम बोलचाल की भाषा अमरकांत जी ने कहाँ कहाँ की है, ये बताना है। अमरकांत की भाषा आम बोलचाल की भाषा है, इसमें बनावट का लेस मात्र भी नहीं है। वह बड़े सहज रूप से बातें कह जाते हैं। उदाहरण देखिए कैसे उन्होंने उदाहरण दिए हैं। सिद्धेश्वरी ने पूछा, बड़का की कसम, एक रोटी देती हूँ, अभी बहुत सी हैं। मुंशी जी ने पत्नी की ओर अपराधी के समान तथा रसोई की ओर कनखी से देखा। तत्पश्चात किसी घोटे उस्ताद की भांति बोले, रोटी रहने दो, पेट काफ़ी भर चुका है, अन्न और नमकीन चीज़ों से तबीयत उब गई है, तुम व्यर्थ कसम धरा दी। खैर तुमने रखने के लिए ले रहा हूँ, गुड़ होगा क्या? इसमें लेखक ने कनखी और छोटे उस्ताद बड़के धरा दी जैसे शब्दों का प्रयोग कर भाषा को संजीव बना दिया। प्रश्न छह में देखिए, रामचंद्र मोहन और मुंशी जी खाते समय रोटी न लेने के लिए बहाने करते हैं। इसमें कैसी व्यवस्था है? न ही मुंशी जी का पेट भरा और न ही रामचंद्र जी का। तो उसमें रोटी ना लेने के बहाने करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि अगर उन्होंने पेट भर खाया तो घर के बाकी सदस्य भूखे रह जाएँगे। अतः उसे देखिए कैसे लिखेंगे आप। सब जानते हैं कि घर में पेट भर भोजन करने के लिए अब अन्न नहीं है। सिद्धेश्वरी रोटी देने पर ज़ोर डालकर उन्हें यही साबित करना चाहती है कि अन्न भरा पड़ा है, किसी की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। रामचंद्र तथा मुंशी जी स्थिति से वाकिफ हैं। वे रो न, वे रोटी न लेने के लिए बहाने बनाकर सिद्धेश्वरी को धोखा देने का प्रयास करते हैं कि उन्हें भूख नहीं है। यह उनकी व्यवस्था है। वे आधे पेट होने पर भी पेट भरा होने की बात कह रहे हैं। यह उनकी गरीबी है जो उनसे झूठ बुलवा रही है। अब देखिए इसमें सातवें प्रश्न में मुंशी जी तथा सिद्धेश्वरी की असंबद्ध बातें कहानी से कैसे संबंध है? मुंशी जी तथा सिद्धेश्वरी के मध्य जो बातें होती हैं वे आपस में संबंध नहीं रखती। सिद्धेश्वरी अचानक मुंशी जी से बारिश के विषय में, कभी फूफा जी के विषय में, कभी गंगा शरण बाबू की लड़की के विषय में बातें करके माहौल को हल्का करने का प्रयास करती है। वह जानती है कि मुंशी जी के पास इन प्रश्नों का उत्तर नहीं है। यदि उत्तर होता तो इससे पहले भी जवाब मिल गया होता। मुंशी जी स्थिति भी स्थिति भी वह समझती है। घर की आर्थिक स्थिति खराब है। मुंशी जी के पास नौकरी नहीं है। वे तलाश कर रहे हैं, मगर अभी तक कामयाब नहीं हुए। घर में खाने के लिए नहीं है। बड़ा लड़का नौकरी के लिए मारा मारा फिर रहा है। मुंशी जी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। अतः मुंशी जी स्वयं घर की स्थिति पर बात करने से कतराते हैं। अतः वह प्रयास करते हैं कि कम ही बोलें। उन दिनों के मध्य स्थिति को सामान्य करने के लिए सिद्धेश्वरी असंबद्ध बातें करते हैं, जो कहानी को संबंध बनाए रखने में सहायता करती है। जो ये चैप्टर आपका दोपहर का भोजन क्या पूर्ण रूप से सिद्ध है, सार्थक है? तो इसका देखिए कहानी में बिल्कुल पूरी कहानी में दोपहर के भोजन के समय को दर्शाया गया है। रामचंद्र तथा मोहन का दोपहर में आना, फिर चले जाना, पिताजी का विश्राम करना आदि बातें दोपहर के समय को सार्थक कर देती हैं। सभी आते हैं और खाना खाने के पश्चात चले जाते हैं। अतः इस कहानी का नाम निम्नलिखित प्रश्नों से पूर्णतः सार्थक है। आपके अनुसार सिद्धेश्वरी के झूठ सौ सत्यों से कैसे भारी हैं? अपने शब्दों में उत्तर देखना।
सिद्धेश्वरी ने जो झूठ बोले, वह अपने परिवार के मध्य एकता, प्रेम और शांति स्थापित करने के लिए बोले थे। उसके झूठों में किसी प्रकार का स्वार्थ विद्यमान नहीं था। उसके झूठ एक भाई का दूसरे भाई के प्रति, बच्चों का माता पिता के प्रति तथा पिता की बच्चों के प्रति आपसी समझ और प्रेम को बढ़ाने के लिए बोले गए थे। इस तरह वे परिवार को मुसीबत के समय एक बनाए रखने के लिए प्रयास करती है। अतः उसके सौ झूठों सत्यों से भारी है। झूठ वह कहलाता है जिससे किसी का नुकसान हो। इन झूठों से किसी को नुकसान नहीं था। परिवार को जोड़े रखने का यह माध्यम थे। ये झूठ अच्छी भावना को लेकर बोले गए थे। अतः ये सौ सत्यों से बहुत अच्छे थे। इसमें दसवें प्रश्न में ऐसा स्पष्ट करने के लिए स्पष्ट कहा गया आपको कि वह मत वाले की तरह उठी और गगरे से लोटा भर पानी लेकर गटगट चढ़ा गई। और खेमे इसमें देखेंगे, वह कहकर उसने अपने मजले लड़के की ओर इस तरह देखा जैसे उसने कोई चोरी की और तीसरे में मुंशी जी ने चने के दानों की और इस दिलचस्पी दृष्टिपात किया जैसे उनसे बातचीत करने वाले देखिए पहले क्या का सिद्धेश्वरी को अचानक याद आया कि पानी की प्यास लगी है, अतः वह ऐसे उठी माने वह मतवाली हो। उसने उसी अंदाज में घड़े का लोटा डाला और घट घटाघट पानी पी गई। क्या देखिए, सिद्धेश्वरी ने मोहन को यह झूठ बोला कि बड़ा भाई उसकी तारीफ़ कर रहा था। मोहन जानता था कि उसका बड़ा भाई उसकी तारीफ़ नहीं कर सकता है। अतः सिद्धेश्वरी ने झूठ बोलकर मोहन की ओर देखा। वह यह जानती थी कि कहीं मोहन ने उसका झूठ पकड़ ली, पकड़ा तो नहीं लिया है। कटोरे में दाल पीने के बाद कुछ चने के दाने बचे थे। मुंशी को भरपेट खाना नहीं मिला था। अतः वह कटोरे में बचे चने के दानों को ललचाई निगाहों से देख रहे थे। अतः जिस तरह से वह चने दानों को देख रहे थे, प्रतीत होता मानो वह कुछ चाह रहे हो। ये आपके दसों प्रश्न है जो आप करने के बाद अपने कॉपी में कर लेंगे।